वीडियो में इस क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे। एंड गाइज इसको सॉल्व करने के जो है ना मैं आपको शॉर्ट को ट्रिक बताऊंगा। देखिए सबसे पहले गाइज मैं आपको एक बताया था कंसेप्ट कि चार का वर्गमूल जो होता है दो होता है, और हम इसको इस तरीके से भी लिख सकते हैं चार की पावर एक बटा दो, और इसको सॉल्व करेंगे ना तो दो ही आएगा। देखिए चार को आप इस तरीके से लिख सकते हैं, ठीक है, और इसका जो है यहाँ पर आपको ब्रैकेट में करना हो, इसकी पावर आपको लगाना है एक बटे में दो, इसकी घात एक बटे में दो है, ठीक है। अब आप दो को जो है इस तरीके से लिख सकते हैं ना, देखिए टू इंटू टू को आप इस तरीके से लिख सकते हैं, दो की पावर दो, ठीक है। आप उसके बाद फिर ब्रैकेट और इसके पावर एक बटा दो आप लिख देंगे, तो देखिए इस दो से ये दो कट गया, देख कैसे हुआ। देखिए दो की पावर दो लिख सकते हैं इसको हम, चार का दो का स्क्वायर चार होता है तो इसको हम इस तरीके से लिख सकते हैं। अब देखिए हमारा पावर एक बटा दो आ गया, ठीक है, और इसके नीचे कुछ भी नहीं है तो एक है, ठीक है, और ब्रैकेट में आपको पता है यहाँ पर मल्टीप्लाई हो रखा होता है, तो दो से ये दो कट गया, तो कितना आया चार का वर्गमूल दो ही आया ना। और इस इसको सॉल्व करने के बाद हमारा यही आया चार की पावर एक बटा दो को सॉल्व करने के बाद हमारा दो ही आया और चार का वर्गमूल दो ही आता है। तो इस तरीके से भी हम लिख सकते हैं वर्गमूल चार को। तो इसी प्रकार जो है ना वर्गमूल तीन को हम इस तरीके से लिखने की कोशिश करेंगे। तो सबसे पहले हमें इस कंसेप्ट को जो है यहाँ पर करना है। देखिए अब ये कंसेप्ट आप सीख गए, अब तुरंत हमारा क्वेश्चन सॉल्व हो गया। देखिए वर्गमूल तीन को आप इस तरीके से लिख सकते हैं, तीन की पावर जो है एक बटे दो, जैसे हमने जो है वर्गमूल चार को लिखा था चार की पावर एक बटा दो, और सॉल्व करने के बाद हमारा दो ही आया था, ठीक है। तो देखिए इस तरीके से लिख सकते हैं। अब इसके बाद ब्रैकेट में इसकी पावर पाँच है तो इसको पाँच, इसकी पावर पाँच आपको लिखना होगा, ठीक है ना। मैं लिख लेता हूँ ब्रैकेट में इसकी पावर पाँच। तो देखिए यहाँ पर जो है हम इसको इस तरीके से लिख सकते हैं। अब हमारा जो है इस ब्रैकेट में और यहाँ पर जो है इसकी घात जो है पाँच है, तो ये भी हमें लिखना होगा, ठीक है। तो इसकी घात हम पाँच यहाँ पर लिख देंगे। देन उसके बाद जो है ना नौ को हम किस तरीके से लिख सकते हैं, इस तरीके से आप लिख सकते हैं ना तीन का स्क्वायर, तीन तीन नौ होता है। उसके बाद एक और यहाँ पर नौ का स्क्वायर है तो ब्रैकेट में हम इस तरीके से लिखेंगे, तो इसका मतलब सेम यही होता है, ठीक है ना। अब यहाँ पर देखेंगे हमें एन की वैल्यू पता करना है, थ्री एन हम लिखते हैं यहाँ पर, उसके बाद मल्टीप्लाई में थ्री। अब देखिए वर्गमूल तीन को आप इस तरीके से लिख सकते हैं, तीन की पावर एक बटा में दो, जैसे चार को हमने लिखा था, चार वर्गमूल चार को हमने लिखा था इक्वल टू में चार की पावर एक बटा दो, तो वैसे ही वर्गमूल तीन को हम जो है तीन की पावर एक बटा दो लिख सकते हैं। अब देखिए हमें क्या करना है, इसको आप इससे मल्टीप्लाई कर दीजिए तो तीन की पावर पाँच बटा दो हो जाएगा, ठीक है। फिर मल्टीप्लाई का साइन है यहाँ पर और दो दूनी ये चार हो जाएगा, इसकी घात जो है यहाँ पर मल्टीप्लाई हो जाएगा तो तीन की पावर चार। अब देखिए क्या करना है, यहाँ पर आप देख रहे हैं कितने यहाँ पर तीन है, एक ये है, एक ये है और एक ये है। तो यहाँ पर क्या होगा, जब आपको मैंने बताया था कि जब घात, जब जो है ना आधार सेम होता है तो उसकी घातें जो होती है आपस में जुड़ जाती है। तो यहाँ पर अगर आप देखेंगे तो यहाँ पर कोई भी घात नहीं है तो यहाँ पर एक होता है, ठीक है। एन प्लस में वन प्लस में एक बटा दो, ये तीनों घातें जो है ये तीनों घातें जुड़ जाएगी, ठीक है। तो एक बार हम तीन यहाँ पे लिख लेते हैं, ठीक है, और उसके बाद जो है ये तीनों घात को जोड़ देंगे और यहाँ पर भी हम जोड़ देंगे, ठीक है। तो फिर से मैं इसको अच्छे से लिख लेता हूँ, फिर से मैं यहाँ पर लिख रहा हूँ। तो यह हमारा ये जो इसको सॉल्व करने के बाद हमारा इतना आया है, उसके बाद ये हमारा वर्गमूल तीन को जो हम इस तरीके से लिख सकते हैं, तीन की पावर एक बटा में दो।
अब इनकी घातों को जोड़ दीजिए, ठीक है, और इनकी घातों को भी हमें जोड़ देना है। तो आधार सेम है तो इसकी घातें जो है आपस में जुड़ जाती है और आधार का जो नंबर होता है वो वन टाइम हमें लिखना होता है। तो तीन यहाँ पे हम लिखेंगे, उसके बाद जो है इसकी घातें हम जोड़ देंगे, पाँच बटा में दो प्लस में चार बटे में एक, ठीक है। तो भिन्न का जोड़ आपको आता है तो इसको जोड़ दीजिए, ठीक है। उसके बाद इसके पावर में जो है यहाँ पर लिख देंगे। सेम इसको भी हम कर देते हैं, तो वन टाइम हम जो है तीन लिखेंगे, उसके बाद एन, इसकी घातें एन, ठीक है, ये जुड़ जाएगी। और फिर इसके यहाँ पर कोई भी घात नहीं है तो एक जुड़ जाएगा, उसके बाद यहाँ पर एक बटा दो इसकी पावर जो है ये भी हम जोड़ देंगे। चलिए, तो इसकी जो पावर से इनको हम जोड़ लेते हैं। तो इसको जो है भिन्न का जोड़ आपको आता ही होगा, तो मैंने यहाँ पर सॉल्व कर लिया है। तो तीन का जो है ना, तीन की पावर जो है इसको अगर आप करेंगे तो दो, और यहाँ पर दो से भाग करेंगे पाँच, और यहाँ पर हमारा आ गया पाँच, आठ पाँच तेरह बटे में जो है यहाँ पर इसकी पावर दो, ठीक है। इसको आप सॉल्व कर लीजिएगा, ये तो आपको आता ही होगा। तेरह बटे में दो इसकी पावर हो गई, तीन की पावर तेरह बटे में दो इज इक्वल टू इक्वल टू, अब यहाँ पर कुछ नहीं है तो एक है, ठीक है। अब इसका भिन्न का जोड़ कर लीजिए आप। तो इसको जोड़ने के बाद जो है हमारा, इसकी पावर को जोड़ने के बाद हमारा कितना आया, तीन बटे में दो। इसको आप सॉल्व कर लीजिएगा भिन्न के जोड़ को, ठीक है। ये पावर से ऊपर वाले, ये सभी पावर्स है, ठीक है ना, इसको आप सेम डिजिट मत समझिएगा। अब हम इसको सॉल्व कर लेते हैं। तीन की पावर तेरह बटे में दो बराबर में तीन की पावर एन प्लस में तीन बटे में दो। एक बार फिर से हम इसको लिख लेते हैं। तो अब जो है जल्दी से हो जाएगा, ठीक है। इस तीन से ये तीन कट जाता है, आपको पता है ना, बराबर की इक्वल साइड में इस तीन से ये तीन कट गया। अब हमारे पास बचा इनके घात, इनके पावर्स। अब इनको हम सॉल्व कर लेते हैं। घातें बची है वो यहाँ पर तेरह बटे में दो बची है, और यहाँ पर क्या बची है, एन प्लस में तीन बटे में दो, ठीक है। अब सेम वैसे ही हम सॉल्व कर लेंगे। तो देखिए यहाँ पर हमें एन रहने देते हैं और इस नंबर को या इधर लेकर चले जाते हैं। तो इधर प्लस वाला है, इधर जाकर क्या हो जाएगा, माइनस में, भाग में होता तो यहाँ पर मल्टीप्लाई में हो जाता इधर आके, अगर माइनस में होता तो इधर आके प्लस में हो जाता। तो अब हमारा सॉल्व हो जाएगा। अब इसको सॉल्व कर दीजिए, दो यहाँ पर इससे हम इसको भाग करेंगे, दो एक कम दो एक आया, और उसके बाद मल्टीप्लाई, तो तेरह माइनस में हमारे यहाँ पे तीन हो जाएगा, इज इक्वल टू कितना, तेरह में से हमारा तीन गया, दस बटे में दो, ठीक है, और इज इक्वल टू एन। तो दो सौ हम, दो को हम इसको भाग करके भाग कर देंगे, दो पच्चीस दस, तो एन की वैल्यू कितनी आई, पाँच, ठीक है ना। ये हमारा आंसर आ गया। अब आप समझ चुके हैं कि कितना जरूरी होता है बेसिक कंसेप्ट को सीखना। इसलिए गाइज मैंने दो तीन वीडियो से जो है ना मैं बार बार उसी कंसेप्ट को रिपीट कर रहा हूँ, सो डेट आप जो है ना समझ जाएं, क्योंकि बेसिक कंसेप्ट से ही ये सभी क्वेश्चन सॉल्व होंगे और क्वेश्चन बहुत ज़्यादा ईजी होते हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। इसलिए गाइज मैंने जो है ना आपको पिछली दो वीडियो में मैंने बेसिक कंसेप्ट सिखाया, सो डेट आगे के जो हम क्वेश्चन करेंगे वो हमें जल्दी से आ जाए, क्योंकि बेसिक कंसेप्ट सीखने से हमें यही बेनिफिट होता है कि जो भी टफ क्वेश्चन होते हैं वो जल्दी हम कर पाते हैं। देखिए अब इसको कैसे करेंगे, एक बटे में दो और इस ब्रैकेट में और इसकी जो पावर है माइनस वन बटे में दो, ठीक है, माइनस एक बटे में दो। तो सबसे पहले मैंने आपको क्या सिखाया था कि माइनस का पावर, सबसे पहले हमें इसकी पावर को जो है ना माइनस वाला जो है हमें साइन को हटाना होता है। तो सबसे पहले मैंने आपको बताया था कि सबसे पहले आप एक लिखिएगा, ठीक है, एक लिखिएगा, उसके बाद आप जो है ना एक में मतलब कि इस संख्या को पूरी को जो है भाग दे देना है, ठीक है, एक बटे में दो और इसकी पावर जो है माइनस हट गया। अब जब मतलब एक में जब हम भाग देंगे ना तो हमारा माइनस हट जाएगा। अब हम इसकी पावर एक बटा दो ओनली लिखेंगे, माइनस नहीं लिखेंगे, माइनस में एक बटे दो नहीं लिखेंगे, इसलिए जो हमें एक में भाग देना होता है। अब देखिए इसको हम स्टैंडर्ड फॉर्म में लिखते हैं। आप जानते हैं कि बटे का मतलब भाग होता है, तो स्टैंडर्ड फॉर्म में कैसे लिखेंगे, एक को जो है मैंने भाग दिया था एक बटे दो और इसकी पावर माइनस वन बटे दो, माइनस हट गया हमारा, सॉरी यहाँ पर देखिए माइनस हट गया ना हमारा एक बटे दो, तो इसको स्टैंडर्ड फॉर्म में इस तरीके से लिखेंगे एक बटे में, ठीक है, एक हमने यहाँ पर लिखा और ये जो हमारा बराबर है तो यहाँ पर सॉरी ये हमारा जो भाग का साइन है तो ये हमारा बटे हो गया, ठीक है। अब हमें फिर से एक बटा दो लिखना है और ब्रैकेट में हमें जो है एक बटा दो इसकी पावर लिख देना है क्योंकि हमारा माइनस हट चुका है। अब देखिए इसको कैसे करना है। आपने सीखा है ना, जब आप भिन्न के भाग करते हैं तो सेकंड स्टेप में आप क्या करते हैं, सेकंड स्टेप में जब हमारा यहाँ पर भाग का साइन होता है तो सेकंड स्टेप में हमारा क्या होता है, ये जो हमारा न्यूमरेटर ये हो गया, हमारा अंश हो गया और ये हमारा हर हो गया, तो हमारा ये जो डेनोमिनेटर होता है वो ऊपर चला जाता है और जो हमारा जो न्यूमरेटर होता है वो नीचे आ जाता है, ठीक है, हर हमारा ऊपर चला जाता है, अंश नीचे आ जाता है। तो सेम सेकंड स्टेप में हम ऐसे ही करेंगे, एक लिखेंगे उसके बाद हमारा मल्टीप्लाई हो जाएगा और दो हमारा ऊपर आ जाएगा और वन हमारा नीचे आ जाएगा और पावर सेम ही रहेगा, ठीक है ना, एक बटे में दो। अब देखिए इसको कैसे करना है। अब हम इसको एक से एक को मल्टीप्लाई करेंगे, इसमें दो बटे में एक और इसकी पावर एक बटे में दो, तो हमारा यही आएगा सेम, ठीक है। तो हम इसको इस तरीके से लिख सकते हैं, दो बटे में एक और इसकी पावर एक बटे में दो, तो एक को हम हटा सकते हैं, ठीक है, एक तो यहाँ पर नहीं लिख सकते, नहीं भी लिख सकते हैं तो चल जाएगा, दो की पावर एक बटा में दो, ठीक है, इस तरीके से। अब आप सोचिए कि यहाँ पर हमने सॉल्व करा तो कहीं पर कोई ऑप्शन मिल ही नहीं रहा है, दो की पावर एक बटा दो। और गाइस देखिए अब आप कंसेप्ट याद कीजिए कि मैंने आपको सिखाया था, ठीक है, कि जब मैंने एक कंसेप्ट आपको सिखाया था, क्या आंसर आया, दो की पावर एक बटा दो आया आंसर, ठीक है, सॉल्व करने के बाद, बट कहीं पर ऑप्शन नहीं मिल रहा। और मैंने आपको कंसेप्ट सिखाया था कि देखिए जैसे वर्गमूल चार है तो इसको हम इस तरीके से लिख सकते हैं, चार की पावर एक बटे में दो, ठीक है। तो इसी प्रकार इसका मतलब क्या हुआ हमारा, इसका मतलब ये हुआ ना, दो को हम इस तरीके से लिख सकते हैं, दो की पावर एक बटा दो, तो, तो इसका मतलब क्या हुआ हमारा वर्गमूल दो, तो यहाँ पर दो आंसर सही है ऑप्शन है, है ना, तो ये हमारा आंसर हो जाएगा। तो इसलिए हमारा जो है बेसिक कंसेप्ट सीखना बहुत जरूरी है।
इस क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं, बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है। हमें इसकी वैल्यू इस क्वेश्चन को सॉल्व करना है। तो देखिए सबसे पहले मैंने वही कंसेप्ट आपको जो है पिछली बार जो मैंने आपको सिखाया है वैसे ही करना है। सबसे पहले इसके जो इसके जो माइनस वाला जो पावर है ना, ये माइनस के साइन को हमें हटाना होता है सबसे पहले। तो हटाने के लिए सिंपली आपको कुछ नहीं करना है, यहाँ पर एक लिखना है और उसके बाद भाग का साइन यहाँ पे लिखना है आपको, और सिंपली आपको एक बटा चौंसठ लिख देना है, ठीक है, बस। और यहाँ पर जो हमारा माइनस का जो साइन है ये हट जाएगा और इसकी पावर दो बटा तीन लिख देना बस, ठीक है। अब देखिए हमें क्या करना है। वैसे ही जो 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 हमने भिन्न का भाग जो हमने सीखा है, ठीक है, पांचवी या छठी क्लास में, तो वैसे ही करना है। सेकंड स्टेप में हम क्या करेंगे, एक मल्टीप्लाई और हमारा जो है हर जो है वो ऊपर आ जाएगा चौंसठ और अंश जो है हमारा नीचे आ जाएगा, ठीक है, एक, और उसकी पावर जो है हम लिखेंगे दो बटे में तीन, ठीक है, इस तरीके से लिख सकते हैं। अब एक का यहाँ पर कोई भी मतलब नहीं है, एक को इससे मल्टीप्लाई कर दीजिए और नीचे जो हमारा जो है हर में एक होता है तो उसकी कोई भी यहाँ पर जो है हम नहीं भी लिखते हैं तब पर भी हमारा चल जाता है। तो हमारे यहाँ पर क्या बचा, चौंसठ की पावर दो बटा तीन, ठीक है ना। तो लिख लेते हैं फिर से हम चौंसठ की घात दो बटे में तीन। अब चौंसठ को जो है आप फैक्टर कर सकते हैं, तो चौंसठ को अगर आप फैक्टर करेंगे तो इस तरीके से कर सकते हैं, जैसे कि दो इस तरीके से आप कर सकते हैं, मैं करके दिखाता हूँ। देखिए यहाँ पर दो, दो या छः, दो दूनी चार, ठीक है, यहाँ पर सोलह हमारा आ जाएगा, फिर उसके बाद दो अट्ठे सोलह, उसके बाद दो चौक आठ, दो दूनी चार, दो एकम दो, तो कितना आ गया, ये हमारा हो गया, ये हमारा हो गया, ये हमारा हो गया, ठीक है। तो मतलब कि इस तरीके से हम लिख सकते हैं ना, दो दूनी चार दूनी आठ दूनी सोलह दूनी बत्तीस दूनी चौंसठ। तो जब मैंने आपको बताया था कि जब आधार सेम होता है हमारा तो इसकी घातें आपस में जुड़ जाती है, तो घात इसका एक भी यहाँ पर ऊपर में नहीं है तो मतलब एक एक है, तो ठीक है, तो सिक्स टाइम है तो दो की घात छः हो जाएगा, ठीक है। तो हमारा क्वेश्चन हमारा जो सॉल्व करने पर हमारा क्या आएगा, दो की पावर चौंसठ की पावर दो बटे में तीन, ठीक है। और चौंसठ को हम इस तरीके से लिख सकते हैं, सॉरी दो की पावर छः इस तरीके से लिख सकते हैं, दो की पावर छः, ठीक है। अब देखिए हमारा जो है यहाँ पर दो बटे में तीन इसकी घात है। अब हम इसको इसको इस तरीके से लिख सकते हैं, जब हमारा ब्रैकेट के हट जाता है तो मल्टीप्लाई का साइन आ जाता है, ठीक है। दो की पावर छः मल्टीप्लाई में दो बटे में तीन। अब यहाँ पर एक लिख दीजिए, अब तीन से हमारा जो है ये कट गया, तीन एकम तीन, तीन दूनी छः, और दो और ये दो ये यहाँ पर मल्टीप्लाई हो गया, तो दो की पावर हमारा चार आ गया, ठीक है, दो की पावर चार, और दो को चार बार मल्टीप्लाई करेंगे तो कितना आएगा, दो दूनी चार दूनी आठ दूनी सोलह, तो हमारा आंसर आ गया सोलह, ठीक है। सो ऐसे ही इंपॉर्टेंट वीडियो के लिए आप चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा। नेक्स्ट वीडियो में और भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन करेंगे।